नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Ranchi me bard flue की पुष्टि के बाद डीसी ने बिक्री पर लगाई रोक। रांची के होटवार में bird flu की पुष्टि के बाद जिला प्रशासन की टीम सक्रिय हो गई है। गुरुवार को प्रभावित क्षेत्र के एक किलोमीटर के दायरे में मुर्गे, मुर्गियों और बत्तख को मारकर सुरक्षित स्थान पर डिस्पोज किया गया है। वहीं प्रभावित क्षेत्र में बिक्री पर भी रोक लगा दी गई है। इसके अलावा उस क्षेत्र को संक्रमण मुक्त भी किया गया। यह प्रक्रिया आगे भी जारी रहेगी। डीसी राहुल कुमार सिन्हा ने क्षेत्रीय कुक्कुट प्रक्षेत्र होटवार से एक किलोमीटर की परिधि में जिंदा व मृत मुर्गा मुर्गी, बतख व अंडे की खरीद बिक्री व परिवहन पर रोक लगा दी है। संक्रमित क्षेत्र के एक किलोमीटर के दायरे में टीम द्वारा दुकानों में मुर्गी व अंडे आदि की उपलब्धता की जांच की जा रही है। इसके अलावा bird flu का प्रसार रोकने की कार्रवाई भी शुरू कर दी गई है। उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने एहतियातन के तौर पर क्षेत्रीय कुक्कुट प्रक्षेत्र होटवार से एक किलोमीटर की परिधि में किसी भी जिंदा व मृत मुर्गा मुर्गी, बतख और अंडा की खरीद बिक्री व परिवहन पर अगले आदेश तक रोक लगाने का निर्देश दिया है। Jharkhand में नक्सलियों की बड़ी साजिश नाकाम, 35 बोरा डेटोनेटर बरामद। Jharkhand में सुरक्षा बलों के जवानों को नक्सलियों के खिलाफ बड़ी सफलता मिली है। दरअसल चाईबासा के टोटो थाना अंतर्गत वन ग्राम राजभाषा के जंगल के समीप 1750 पीस 35 बोरा डेटोनेटर बरामद किया गया, जिसे सुरक्षा बलों के जवानों ने बम निरोधक दस्ता के जवानों के साथ मिलकर उसे निष्क्रिय कर दिया है। जानकारी के मुताबिक नक्सलियों ने इस विस्फोटक को जमीन के अंदर गाड़ कर रखा था। दरअसल पुलिस को गुप्त सूचना मिली कि माओवादियों के शीर्ष नेता मिसिर बेसरा, अनमोल मोछू, चमन, अजय मेहता अपने दस्ते के साथ कोल्हान इलाके में सक्रिय हैं। वह सुरक्षा बलों को नुकसान पहुंचाने के इरादे से कई विस्फोटक सामग्री जमीन में गाड़ कर रखे हैं। इसके बाद चाईबासा पुलिस और Jharkhand जगुआर के जवानों ने मिलकर एक सर्च अभियान चलाया है। धनबाद में किन्नर समाज ने निकाली मतदाता जागरूकता रैली। लोकसभा चुनाव नजदीक है, इसलिए पूरे Jharkhand में वोट डालने के लिए लोगों को प्रेरित किया जा रहा है। इसी क्रम में गुरुवार को धनबाद में किन्नर समाज के लोगों ने जागरूकता अभियान चलाया है, जिसमें उन्होंने लोगों को बताया है कि लोकतंत्र में एक वोट की कीमत है। इस दौरान वे गाजे बाजे के साथ लोगों को एक एक वोट के महत्व को समझाने का प्रयास किया। ये अभियान अखिल भारतीय किन्नर समाज Jharkhand प्रदेश एवं डिस्ट्रिक्ट आइकॉन श्वेता किन्नर के नेतृत्व में निकाला गया। जागरूकता रैली की शुरुआत सुबह नौ बजे से रंगाटांड चौक से शुरू हुई। वहां से निकलकर ये रैली धनबाद रेलवे स्टेशन होते हुए रणधीर वर्मा चौक तक पहुंची है। गांडे से चुनाव लड़ेंगी कल्पना सोरेन। सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन को गांडे विधानसभा उपचुनाव में प्रत्याशी घोषित किया है। वह उनतीस अप्रैल को नामांकन दाखिल करेंगी। उनका मुकाबला भाजपा के दिलीप वर्मा से होगा। इधर जमशेदपुर संसदीय सीट से पार्टी ने बहरागोड़ा के विधायक समीर मोहंती को उम्मीदवार बनाया है। बता दें, झामुमो प्रमुख शिबू सोरेन के निर्देश पर महासचिव विनोद पांडे ने गुरुवार को उम्मीदवारों की अंतिम सूची जारी की है।
इस निर्णय के साथ ही जमशेदपुर गठबंधन प्रत्याशी को लेकर चल रहे अटकलों का दौर भी समाप्त हो गया है। बता दें, समीर मोहंती का मुकाबला भाजपा उम्मीदवार विद्युत वरण महतो से होगा। यह भी उल्लेखनीय है कि विद्युत वरण महतो बहरागोड़ा के विधायक रहे हैं। गांडे में 20 मई और जमशेदपुर में 25 मई को मतदान होगा। Jharkhand के सारंडा में नक्सलियों को निपटाने की तैयारी। Jharkhand में नक्सलियों के सबसे बड़े गढ़ छत्तीसगढ़ के कांकेर जैसे ऑपरेशन की तैयारी चल रही है। नक्सलियों के सबसे बड़े व बचे हुए इस गढ़ में एक एक करोड़ के इनामी माओवादियों के शीर्ष नेता पोलित ब्यूरो सदस्य मिसिर बेसरा, सेंट्रल कमेटी सदस्य अनल उर्फ पतिराम मांझी, असीम मंडल 25 लाख के इनामी स्पेशल एरिया कमेटी सदस्य अनमोल, 15 लाख के इनामी रीजनल कमेटी सदस्य मोछू सहित कई बड़े नक्सलियों से भिड़ंत हो सकती है। इनमें कुख्यात चमन कांडे, अजय महतो, सांगेन अंगारिया व आश्विनी का दस्ता भी शामिल है। इन नक्सलियों की घेराबंदी कई महीनों से चल रही है। इसी घेराबंदी का ही परिणाम है कि दो महीने के भीतर लगातार लैंडमाइंस, हथियार व नक्सलियों के खाने पीने व रहने की सामग्री की बरामदगी हुई है। Jharkhand उड़ीसा सीमा पर दोनों तरफ से सुरक्षा बलों की चौकसी है। Jharkhand सहायक आचार्य परीक्षा अब सिर्फ हिंदी की होगी परीक्षा। Jharkhand प्रारंभिक विद्यालय सहायक आचार्य संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 अंतर्गत इंटरमीडिएट प्रशिक्षित सहायक आचार्य पद हेतु 27 अप्रैल से शुरू होने वाली परीक्षा अब सिर्फ हिंदी पत्र की होगी। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने अन्य पत्रों की परीक्षा स्थगित कर दी है। आयोग के अनुसार लोकसभा चुनाव के कार्य में सम्मिलित होने के संबंध में आयोग को अभ्यर्थियों से आवेदन प्राप्त होने के कारण सम्यक विचार करने के बाद निर्णय लिया गया है कि पत्र एक अंतर्गत मात्र हिंदी की विषय के सभी अभ्यर्थियों की परीक्षा 27 से 30 अप्रैल तक आयोजित की जाएगी। उक्त हेतु प्रवेश पत्र आयोग की वेबसाइट पर डाउनलोड हेतु उपलब्ध लिंक प्रकाशित कर दिया गया है। सरजू राय ने ढुलू महतो मामले का ब्यौरा भेजा। जमशेदपुर पूर्वी के विधायक सरजू राय ने लोकसभा चुनाव में धनबाद के भाजपा प्रत्याशी और विधायक ढुलू महतो की शिकायत राज्यपाल और मुख्यमंत्री को पत्र भेजकर की है। सरजू राय ने गुरुवार को जारी बयान में कहा है कि ढुलू के संबंध में राज्यपाल और मुख्यमंत्री को स्मार पत्र भेजा है। इसमें ढुलू के मामलों का संक्षिप्त ब्यौरा है। सरजू ने कहा है कि ढुलू ने ग्रामीणों और सरकार की करीब 200 एकड़ जमीन पर कब्जा कर लिया है। ऊंची चारदीवारी खड़ी कर चारों ओर से घेर लिया है। एक ग्रामीण पथ को भी चारदीवारी के भीतर कर लिया है। स्मार पत्र में सभी मामलों के बारे में ग्रामीणों के नाम सहित आंखों देखा ब्यौरा दिया गया है। राय ने ग्रामीणों की रैयती जमीन से कब्जा हटाने और सरकारी जमीन एवं सरकारी संपत्तियों को कब्जा मुक्त कराने की मांग राज्यपाल और मुख्यमंत्री से की है।
भूमाफिया फिरौती महिला हिंसा करने वालों पर सख्ती करे Jharkhand high court. Jharkhand high court ने राज्य सरकार को जिलों में टास्क फोर्स को मजबूत बनाकर भूमाफिया फिरौती की मांग करने और महिला हिंसा करने वालों पर सख्त कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। कोर्ट ने सरकार को टास्क फोर्स की ओर से जिलों में की गई कार्रवाई की रिपोर्ट पेश करने का निर्देश दिया है। अदालत ने सरकार से पूछा है कि जमीन माफिया, फिरौती मांगने वालों और महिला हिंसा करने के मामले में जिन्हें जमानत नहीं मिली है, उनकी गिरफ्तारी के लिए क्या कार्रवाई की गई। Acting chief justice S Chandrashekhar और जस्टिस नवनीत कुमार की अदालत ने स्वतः संज्ञान लिए मामले की गुरुवार को सुनवाई करते हुए यह निर्देश दिया है। मामले की अगली सुनवाई सात मई को होगी। चार सीटों के लिए नामांकन की तिथि खत्म। लोकसभा चुनाव के चौथे चरण में झारखंड की चार सीटों पर होने वाले चुनाव के लिए नामांकन प्रक्रिया गुरुवार को खत्म हो गई है। चार सीट सिंहभूम, खूंटी, लोहरदगा और पलामू के लिए पैंसठ प्रत्याशियों ने नामांकन किया है। इन प्रत्याशियों ने एक सौ चौवालीस आवेदन भरे हैं। सिंहभूम सीट से सबसे ज़्यादा इक्कीस प्रत्याशियों ने आवेदन भरा है। बता दें, खूंटी से सोलह, लोहरदगा से सत्रह और पलामू से ग्यारह उम्मीदवार मैदान में हैं। अब 26 अप्रैल तक इन आवेदनों की स्क्रूटनी होगी। वहीं उम्मीदवारों द्वारा 29 अप्रैल तक नाम वापसी की जा सकेगी। नाम वापसी के बाद अंतिम से चुनावी मैदान में प्रत्याशियों के नाम सामने आ सकेंगे। इन चारों सीटों पर मतदान 13 मई को होगा। इन चारों सीटों के लिए अधिसूचना 18 अप्रैल को जारी की गई थी। गिरिडीह में सिलेंडर फटने से पाँच लोग झुलसे। गिरिडीह में बड़ा हादसा हुआ है। खबर है कि शहर में सिलेंडर विस्फोट की वजह से एक महिला समेत पाँच लोग बुरी तरह से झुलस गए हैं। घटना गुरुवार की शाम बजरंग चौक के पास की है। फिलहाल सभी को इलाज के लिए सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया है। वहीं आसपास के इलाके में दहशत का माहौल है। जानकारी के मुताबिक पंजाबी मोहल्ला निवासी डोली सलूजा और उनका पुत्र हर्ष सलूजा शाम छोटे वाले गैस सिलेंडर में गैस भरने के लिए शहर के बजरंग चौक स्थित एक दुकान पहुंचा था, लेकिन गैस रिफिलिंग करने के दौरान अचानक सिलेंडर ब्लास्ट हो गया और आग लग गई। इस घटना में दो महिला समेत पाँच लोग बुरी तरह से झुलस गए हैं। सिमडेगा में मां दुर्गे की अष्ट धातु की मूर्ति चोरी। झारखंड के सिमडेगा जिले के करडेंग थाना क्षेत्र के कदमटोली स्थित मां दुर्गा मंदिर से अष्ट धातु की मां दुर्गे की मूर्ति की चोरी की गई है। इस घटना से लोगों में आक्रोश है। वे जल्द से जल्द मां दुर्गे की प्रतिमा को बरामद कर फिर से स्थापित करने की मांग कर रहे हैं। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और जांच कर रही है। डॉग स्क्वाड व फॉरेंसिक टीम भी जांच में जुटी है। बताया जा रहा है कि बीती रात अष्टधातु की मूर्ति की चोरी की गई। 2018 में भी इसी मंदिर से मां की मूर्ति चोरी की गई थी। बता दें, गुरुवार अहले सुबह गांव के लोगों ने जब मंदिर का दरवाजा खोला तब अष्टधातु की मां दुर्गे की प्रतिमा गायब मिली है। धन्यवाद।